तो मैं सचिन कुमार स्वागत करता हूं आपका smile Maker पर। और दोस्तों ये कॉन्सेप्ट नंबर सिक्स है हमारा, जिसमें हम कवर करेंगे यानी कि जब ब्याज छमाही हो या तिमाही जोड़ा जाए तो हमें किस प्रकार से क्या अप्रोच लगानी है क्वेश्चन को सोल्व करने में, हम वो क्वेश्चन से सीखेंगे। क्योंकि ये आपको बस इतना ही मालूम होना चाहिए कि जब ब्याज अगर छमाही जोड़ा जाए तो साल में दो बार जुड़ेगा, अगर तिमाही जोड़ा जाए तो साल में तीन बार जुड़ेगा, ठीक है। और इससे हम रेट को अपनी क्या कर सकते हैं, यानी कि अगर जब छमाही जोड़ेगा तो दो साल काउंट कर लेंगे हम, और जब तिमाही जोड़ेगा तो साल में तीन बार काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं अपने। हमारा पहला क्वेश्चन ये है, देखो बारह सौ रुपये पर एक वर्ष के लिए दस प्रतिशत प्रति वर्ष, देखो दस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से अर्धवार्षिक गणना करने पर सरल ब्याज, सरल ब्याज का मतलब है साधारण ब्याज के बीच का अंतर क्या होगा, ठीक है। यानी कि सरल ब्याज के अंतर क्या होगा, यानी कि चक्रवृद्धि और एसआई, एसआई और सीआई का अंतर हमें पूछ रहा है क्या होगा, किस प्रकार से निकालेंगे वो देखते हैं। तो देखते हैं दोस्तों, भाई सबसे पहले तो हमें रेट के बारे में ही पता होना चाहिए। रेट कितनी है हमारे यहाँ, दस प्रतिशत है, क्या है प्रति वर्ष, प्रति वर्ष। क्लियर है यहाँ तक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वो क्या, क्या कह रहा है यहाँ पे देखो, अर्धवार्षिक रूप से क्या हो संयोजित। अर्धवार्षिक का मतलब है पर, यानी कि कितना जोड़ा जाए, पर छह महीने, ठीक है, पर छह महीने, यानी कि पर छह महीने जब जोड़ा जाएगा तो कितना होगा, प्रति वर्ष कितनी है, पाँच नहीं दस है, तो हर छह महीने में कितना, पाँच प्रतिशत जुड़ेगा। और जब कंबाइन करेंगे यानी कि दूसरे, जब एक छः महीने का ये है तो दूसरे छः महीने का भी पाँच होगा, पाँच प्रतिशत, और टोटल दोनों की मिला के कितनी हो जाएगी, दस प्रतिशत। ये क्लियर हुआ आपको। अब हम निकालते हैं क्या, बीच का अंतर। हमने जो कॉन्सेप्ट नंबर शायद फोर था हमारा, जिसमें हमने दो साल का सीआई और एसआई का अंतर निकालना बताया था, डी टू, डी टू किस प्रकार से निकालते हैं, पी का आर प्रतिशत का आर प्रतिशत, यानी कि मूलधन का आर प्रतिशत आर, ठीक है। तो निकालते हैं उससे, देखते हैं, ठीक है। ये पाँच प्रतिशत तो आपको समझ में आ चुका है, क्लियर है। अब देखते हैं प्रश्न को किस प्रकार से सोल्व करेंगे, यानी कि कितनी गणना करनी है हमें, पाँच प्रतिशत। यहाँ तक प्रॉब्लम नहीं है। देखो क्या करेंगे हम, डी टू निकालेंगे, वही अंतर है हमारा। और डी टू किस प्रकार से निकालते हैं, पी का आर प्रतिशत का आर प्रतिशत, ठीक है। पी कितना है हमारे पास, पी है बारह सौ, बारह सौ का आर प्रतिशत कितना है, पाँच प्रतिशत रह चुकी है, प्रतिशत गुना पाँच प्रतिशत। इस प्रतिशत को हटाएंगे तो नीचे कितना आएगा, ये सौ आ जाएगा और ये हट जाएगा, ठीक है। इस प्रतिशत को हटाएंगे तो कितना, नीचे एक और सौ। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आपने देखा दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो चुकी है। पाँच से कितनी बार जाएगा, बीस, यानी कि पाँच दूनी दस, ठीक है। अब ये पाँच से कितना, चार, पाँच चौक भी, और ये चार से तीन। तो आपने देखा क्या डी टू कितना आ चुका है, दो, तीन, कितना तीन, और यही क्या होगा, तीन रुपये इसका अंतर होगा। ठीक है, ये हमने किस प्रकार से क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश की, जब हमें ब्याज की दर क्या दी जाए, छमाही या तिमाही। ये हमारा पहला क्वेश्चन था। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, फिर इसके बाद लास्ट क्वेश्चन। तो देखते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन को किस प्रकार से सोल्व करेंगे हम। ठीक है, देखो, यदि किसी राशि का 12% वार्षिक की दर से हर छः महीने बाद जोड़े जाने वाले सी आई, सी आई मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट तथा एस आई सिंपल इंटरेस्ट का एक वर्ष का अंतर कितना है, 36 हो, तो वह राशि कितनी होगी। ठीक है, SSC CGL 2001 में प्री में पूछा गया, दस हज़ार बारह और पंद्रह हज़ार नौ हज़ार। तो किस प्रकार से सॉल्व करते हैं देखते हैं। देखो आपको मालूम है हम जब भी डिफरेंस निकालते हैं दो साल का तो कितना निकालते हैं, डी टू निकालते हैं। डी टू किस प्रकार से, डी टू निकालने का ट्रिक क्या आती है हमारी, यानी कि पी का आर प्रतिशत का आर प्रतिशत, यही तो निकालते हैं डी टू। ठीक है, अब हमारे पास टोटल आर कितनी दी गई है, देखो हमारे पास टोटल are दी गई है दस प्रति बारह प्रतिशत, सॉरी कितनी है, बारह प्रतिशत। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है, बारह प्रतिशत दर दी गई है, लेकिन ये कितनी है वर्ष की, यानी कि प्रति वार्षिक दर है। ठीक है, और ब्याज क्या करना है, जोड़ना है छः महीने का, तो कितना, यानी कि छः महीने की कितनी निकालेंगे, होगी छः प्रतिशत। यहाँ तक क्लियर है। अब बस इसमें मान रख देंगे, हमारा डी टू कितना है अंतर छत्तीस। ठीक है, अब यहाँ से निकाल देंगे पी कितना है, पी तो हमें निकालना ही है, गुना का मतलब का, ठीक है, और आर कितना है छः प्रतिशत का छः प्रतिशत, इसका सौ नीचे, इसका सौ नीचे, इस छत्तीस से छत्तीस कैंसिल हो गया, तो पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस हज़ार, यानी कि हम इसको टेन के भी लिख सकते हैं। राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट हमारा। तो आपने देखा किस प्रकार से हमने सोल्व किया। अब एक क्वेश्चन और है जो हम क्या लेंगे, तिमाही पे बेस। ठीक है, तो देखते हैं उसको किस प्रकार से करेंगे। तो देखते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन को किस प्रकार से सोल्व करते हैं। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ये है लगभग तिमाही पे बेस। ठीक है, देखते हैं, तिमाही पे नहीं है, ठीक है, छमाही पे ये देखो, चार प्रतिशत वार्षिक दर से एक सही एक बटा दो वर्ष में छः साठ हजार रुपये का कितना मिश्रधन होगा जबकि ब्याज छमाही जोड़ा जाता है। ठीक है, किस प्रकार से करना है, वही अप्रोच लगानी है हमें क्वेश्चन को करने में। इस बार क्या पूछ रहा है हमसे, ए पूछ रहा है, यानी कि अमाउंट कितना होगा। ठीक है, मिश्र दर। ठीक है, तो देखते हैं क्या अप्रोच लगाते हैं हम। सबसे पहले पता होना चाहिए दर कितनी है हमारे पास, टोटल दर। देखो टोटल दर है हमारे पास आर कितना है, फोर प्रतिशत, कितना है फोर प्रतिशत। ये कब का है? प्रति वर्ष का, यानी कि एक साल का। निकालना है हमें छमाही, तो यानी कि इसका आधा कर देंगे तो कितनी होगी? दो प्रतिशत। दो प्रतिशत की फ्रैक्शन कितनी होती है आपको मालूम है, वन अपॉन फिफ्टी। क्लियर है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अब क्या करेंगे, यानी कि कोई धन पचास से इक्यावन होगा एक ईयर में, ठीक है, एक साल में। अब देखो आप छमाही जोड़ो कितना है, एक छमाही तो ये होगी हाफ और एक छमाही इसमें है एक वर्ष में, तो कितनी छमाही होगी टोटल? तीन छमाही, तो यानी कि हम तीन साल का निकालेंगे। तो कितना, पचास का क्यूब कितना हो जाएगा, देखो पंजे पंजे पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और ये तीन जीरो काउंट हो जाएगी। और ये इक्यावन का कितना होगा, हम इक्यावन का डायरेक्टली इक्यावन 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 रख लेते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हमें इसकी वैल्यू दी गई है सवाल में कितनी है, देखो one two five double zero की वैल्यू है सवाल में साठ हज़ार, ठीक है, और पूछ रहा है इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो क्या करेंगे, फाइव का क्यूब नहीं इक्यावन का क्यूब बराबर कर देंगे, सिक्स डबल कितना four time zero upon one two five double zero और गुना इक्यावन गुना इक्यावन गुना इक्यावन कर देंगे, ठीक है। इन तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल हो जाएगी, पच्चीस से कितनी बार, ये पाँच से कितनी बार पच्चीस आ जाएगा, और पाँच से कितनी बार हो जाएगा बारह, ठीक है। पच्चीस से कितनी बार जाएगा, ये जाएगा टू, पच्चीस दूनी पचास, पॉइंट लगाया जीरो ली और पच्चीस चौका सौ, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। बारह की इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बारह की जब इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे बारह चौक अड़तालीस, ठीक है, और बारह दूनी चौबीस, और इक्यावन का स्क्वायर कितना होता है, इक्यावन का स्क्वायर होता है कितना, छब्बीस जीरो एक, ठीक है। छब्बीस जीरो एक के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं, यानी कि आठ एकम आठ, यानी कि पॉइंट के बाद आठ आना चाहिए, यहाँ चार है पॉइंट के बाद और दो में पॉइंट है, तो राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है। इस प्रकार से हमें क्वेश्चन की सोल्व करने की अप्रोच देखनी है, कहाँ से हम क्वेश्चन को शॉर्टली कर सकते हैं। देखा आपने, हमने इसमें ज़्यादा गुना नहीं की, ठीक है, वरना हम इसमें स्क्वायर लगाते फिर गुना करते या क्यूब लिखते फिर हमें प्रॉब्लम हो सकती थी। तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट आपको सिक्स समझ में आया होगा और उम्मीद करता हूँ आपको ये सभी कॉन्सेप्ट भी समझ आ रहे हैं। जो कोई व्यक्ति या स्टूडेंट्स पहली बार इस वीडियो को देख रहा है, वो अगर आपको और भी चीज़ें हमारे कॉन्सेप्ट को समझना है तो वो प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकता है। तो दोस्तों धन्यवाद।